ओम श्री परमात्मने नमः। आप सभी को संगीता सुनील का प्रेम, आदर, स्नेह और छोटों को विशेष दुलार भरा हार्दिक अभिनंदन। आज हम बात करेंगे एक बहुत ही खूबसूरत फूलों वाली बेल की, जिसका नाम है Sehrabel भी कह सकते हैं और इसको IndianClockVine भी कहते हैं। और मुझे ये फूलों वाली बेल बेहद पसंद है। मैंने इसको दो कॉर्नर्स में लगाया है, लेकिन पसंद क्यों है इसके ये सभी कारण मैं आपको बताऊंगी। जिस चीज़ को बहुत आसानी से हम लगा लेते हैं तो हम चाहते हैं कि हम उसको लगाएं और रिजल्ट्स भी अच्छे हों अगर। और सबसे ख़ास बात देखिए, जैसे चिड़िया रानी कैसे यहाँ पर ठुमक रही हैं, दर्पण में अपना मुख देख देख कर ऐसे प्रसन्न हो रही हैं। और मैं देख रही थी, सोचो क्यों ना वीडियो बना लूँ, और ये सोच रही है कि शायद दर्पण की दूसरी तरफ कोई दूसरी चिड़िया है, ऐसा सोच रही हैं। और मुझे तुलसीदास जी की विनय पत्रिका की वो एक काव्य रचना याद आ गई जिसमें उन्होंने लिखा था उस पद में, ऐसी मूढ़ता या मन की, मन की ऐसी मूढ़ता है या मन की, मतलब इस मन की ऐसी अज्ञानता है कि हम इस संसार को समझते हैं कि ये बिल्कुल ही हमेशा ऐसे ही रहेगा, हम भी अमर रहेंगे, संसार भी अमर है, जबकि कुछ भी अमर नहीं है। और हम भी ऐसे ही सोचते हैं। और उसमें एक दोहे में उन्होंने लिखा है इसी में कि जौ गच कांच बिलो की सेन जड़, छाह आपने तन की, टूटत अति आतुर आहार बस, क्षति बिसारी आनन की। अर्थात बाज पक्षी जब दर्पण में अपने मुख को, चेहरे को देखते हैं तो सोचते हैं कि दूसरी तरफ कोई दूसरा पक्षी है, उसका शिकार है, और वो उस पर आघात मारता है, लेकिन स्वयं को ही वो आघात पहुंचा लेते हैं। तो <laughs> मैंने सोचा कि क्यों ना एक वीडियो बना लूं, और इन पक्षियों को देखकर समय का पता ही नहीं चलता और हमें अपनी बहुत पुरानी बातें जो हमने कभी कोर्स में पढ़ी थी, कभी वो याद आ जाती हैं, कभी कुछ याद आ जाते हैं, कभी कोई प्रसंग याद आ जाते हैं, और ऐसे भूली बिसरी यादें भी ताज़ा हो जाती हैं और हम सोचने को मजबूर हो जाते हैं इन पक्षियों को देखकर कि हम भी इनसे कुछ कम नहीं है, हम भी इस संसार को वाकई ऐसे ही सोचते हैं कि हाँ ये संसार बिल्कुल बस ऐसे ही रहेगा, हम भी ऐसे ही रहेंगे, जबकि हम भी धीरे धीरे क्षीण होते जा रहे हैं और हम काल के गाल में एक दिन समा ही जाएंगे। खैर, आप नेगेटिव मत सोचिएगा, नकारात्मक के लिए मैं नहीं कह रही हूँ, लेकिन सत्य को समझना भी बहुत ज़रूरी है। <clears throat> और क्षमा कीजिए, ये पक्षी देखिए कैसे यहाँ बैठे हैं, क्योंकि जब ये चिड़ियाँ नर्तन करती रहती हैं, ठुमकती रहती हैं, तो और पक्षी भी यहाँ पर आकर बैठे रहते हैं, सुनते रहते हैं इनका संगीत।
और इस बेल को लगाने की क्या-क्या खासियत है वो मैं आपको शॉर्ट में बता दूं। इसको एक कटिंग से आसानी से लगाया जाता है और ये बढ़ती ऐसे जैसे है ना वो सत्यनारायण की कथा में आपने एक प्रसंग सुना होगा, कलावती इस तरह बढ़ने लगी जैसे शुक्ल पक्ष का चंद्रमा बढ़ता है, तो ये बेल भी बिल्कुल ऐसे ही बढ़ती है और इसके पत्ते कभी झड़ते ही नहीं है। खासियत ये है इसमें, जब बहुत ओवरलोडेड हो जाती है तब हम इसको कुछ प्रून कर देते हैं और कटाई छटाई कर देते हैं। पानी अगर ज़्यादा डाल दें तो भी ये खराब नहीं होती, कम डालें तो कभी सूखती नहीं है। और इसमें सबसे ज़्यादा ताज्जुब की बात क्या है कि आठ से नौ महीने तक इसमें फूल लगे रहते हैं। और अगर आप कहीं पर कुछ ऐसा पार्टीशन, कुछ पर्दा लगाना चाहते हैं तो इसकी जो लड़ियाँ हैं वो पर्दे का भी काम करेंगी बहुत ही बखूबी, बहुत खूबसूरती से। तो मैं चाहूँगी कि आप भी अपने गार्डन में इस वाइन को ज़रूर लगाइए, Sehrabel को, और अपने गार्डन की शोभा बढ़ाइए, अपने घर की शोभा बढ़ाइए। और फिर देखिए कि आप कितनी पॉजिटिव एनर्जी लेंगे और एक अलग ही माहौल हो जाएगा आपके घर का भी और मन का भी। जब घर खूबसूरत होगा तो मन में भी चैन मिलेगा। फिर मिलूंगी किसी नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।